अक्षब कुमार जौली की एक कोट रूम ड्रामा फैल्म लेकर आ रहे हैं जिसको नाम जौलीललबी3 है जिसमें ठूस ठूस कर मसाला डाला जा रहा है लेकिन इससे पहले भी अक्षब कुछ फिल्में कर चुके हैं जिनमें कोट ड्रामा को बड़े ही शांदार तरीके से श्रुबाइद करते हैं एतराज से, आक्षे कुमार के फिल्म एतराज में भी कोट रूम सीन दिखाया गया है, इस सीन की वज़से जहां ये फिल्म हिट साबित हुई, तो महीं इस कोट रूम सीन के बाद ही कहानी काफी इंटरस्टिंग हो गई थी, इस फिल्म में आक्षे की की हत्या कर देता है उसके खुद को पुलिस को हवाले कर देता है वहीं उसके बाद कोट में इस हत्या के मामले की सुनवाई होती है जो देखने में काफी मसिदार होती है और इस कोट रूम सीन की वज़े से ये भी फिल्म हिट हुई थी ओ माई गॉड में भी कोट रूम का सीन दिखाया गया है इस फिल्म में दिखाया गया कोर्ट रूम सीन काफी मस्यदार था इस फिल्म में नास्ती कांची नाम का एक शक्स जिसका करदार परेश रावल ने निभाया था वो भगवान पर केस कर देता है और आकर में केस जीच जाता है इस फिल्म में दिखाया गया कि क कोट का सीन काफी मज़िदार है और इसे कोर्ट रूम सीन की वज़ज़ से यह हिट साबित हुई थी इस फिल्म के बाद ओ मायुगॉड टू भी आई थी और इस फेल्म में भी कोर्ट रूम का सीन था जो के काफी मज़िदार था Jolly L.L.B. 2 आख्षे कुमार के कोट रूम ड्रामा सीन वाली सबसे जादा मज़ेदार फेल्म Jolly L.L.B. 2 रही है 2017 में आए इस फेल्म में आधा से जादा सीन कोट रूम का है और इस कोट के सीन के दौरान कोट की करवाही को बड़े ही मसिदार धन्ग से पेश किया गया साथ ही जज के रूप में सौरव शुक्रा ने गजब की एक्टिंग की थी और इसी वज़े से ये फिल्म सूपर हिट साबित रही थी बॉलीवूद की लेटिस न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सौंग रिव्यूस के लिए, सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलीवूद को And yes, don't forget to press the bell icon, ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information, आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं